हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे दुनिया के पास सबसे चौकाने वाले गड़ों के बारे में जिन्हें देखकर आपको अपने आखों पर विश्वास नहीं होगा इनमें से कई गड़े काफी खतरनाक हैं तो कई गड़े राश्यों से भरे हुए हैं फिर भी लोग अपनी ज जगा पर बहुत सारे राश में गड़े हैं लेकिन यह गड़ा इनमें से काफी बड़ा और गहरा है यह गड़ा बहमास के एक आईलेंड पर इस्तित है इसके बारे में रिसर्च करके पता चला कि यह गड़ा यहां पर 15,000 साल से मौजूद है डाइवर्सर्स का कहना है कि ज उन्हें 30 मीटर तक सब कुछ साफ साफ दिखाई देता है जिसकी वज़ा इसका साफ पानी हो सकता है आपको हमेसा यहां पर लोग मस्ती करते हुए दिख जाएंगे जो उचाई से इसके अंदर खूदने से भी नहीं डटते दोस्तों अगर आपको मौका मिले तो क्या आप इस जगे पर जाना पसंद करोगे कमेंड बॉक्स में जरूर बताईए गट माला सिटी साल 2007 में लोगों को कुछ अजीब आवाजे आने लगी लेकिन उन्हें ये पता नहीं चल पा रहा था कि आवाजे आ कहां से रही है जब कुछ दिन बाद सिटी के बीचों बीच में एक बड़ा सा गड़ा निकलाया तब जाकर लोग समझ पाए कि आखिरी ये आवाज आ कहां से रही थी इतने बड़े गड़े को अचानक से निकल जाने के कार इसमें गिरने से दो लोगों की मोत हो गई थी और हजारों लोगों का घर खाली करवा दिये गए थे क्योंकि उन्हे था मिमाहासिंखोल ओ नाम में जब इस गड़े को खोजा गय तो लोग इसे देखकर चोग गए क्योंकि इसका कलर नीला और पानी एक दम साफ था इसके बाद फिर लोगों की भीड़ यहां रोज पहुचने लगी कुछ लोग इस चमतकार को देखने आते हैं तो अहीं जब इस जगे के पास में रहने वाले गाउं के लोगों ने खोजा था तो इनमें आग नहीं लगी हुई थी लेकिन बैग्यानकों ने यहां पर मवजूद मेथेन गेस को खतम करने के लिए इनमें आग लगा दी और फिर यह आग कभी बुजी यह नहीं पाई इसके बाद यहां पर एक लाग से भी ज़्यादा लोग इसे देखने के लिए आते हैं और उन्हीं लोगों ने इसे नर्ग का दरवाजा नाम दे दिया सारी सारी नामा यह वह उन्हें जयायुला का सबसे रहसमे गड़ा है जो की जंगल के बीचों बीच में बना हुआ है इस सांदार गड़े के अंदर अपना अलग ही वताउलर है जिसे आप दुनिया में और ढूंट नहीं सकते इसके अंदर आपको जंगल जहने और खतरनाक जानवार भी देखनों की मिल जाएगे वैसे भी लोग यहां पर जाना नहीं चाहते क्योंकि उनका कहना है कि इसके आसपास के पह जिन्दा खा जाते हैं कमेंट में जरूर बताइए दोस्तो वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर देना और लाइक करके अपने दोस्तों के साथ सेर भी कर देना ताकि उनको भी जानकारी मिल सके वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिलिस सब्सक्राइब कर नभूले